Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और भाई आप सभी ने डिमांड की थी कि मैम फिजिक्स हमें स्टार्ट करनी है, तो मैम जल्दी से फिजिक्स स्टार्ट करिए, हमें फिजिक्स पढ़ने का मन कर रहा है, बहुत दिनों से केमिस्ट्री ही चल रही है। सो बेटा ध्यान से देखिएगा, आज मैंने स्टार्ट कर दिया आप सभी की डिमांड पर ही हमारा फिजिक्स का पहला चैप्टर। जी हाँ, class 10th वालों सारे बच्चों ध्यान से सुनेंगे। चैप्टर का नाम क्या है? सो वो है प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन। सो प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन की बात करें तो इसका हम Chapter Overview आज देखने जा रहे हैं, यानी कि आज हम देखेंगे reflection of light and refraction of light में हम देखने वाले हैं कि इस पूरे चैप्टर में हम क्या-क्या कवर करेंगे। हाँ जी भाई, पूरा चैप्टर तो इसमें नहीं हो सकता, लेकिन जो जो पढ़ना है एक Chapter Overview तब बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने के पहले थोड़ा सा हम हमारे प्यारे से चैनल के बारे में जान लेते हैं कि यदि आप क्लास 6 से लेकर ट्वेल्थ में बेटा किसी भी क्लास में हो, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेज नहीं करना है और ना ही किसी तरीके की कोई पेमेंट करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ हम 5 State Board कवर कराते हैं, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board, MP board and very important हमारे चैनल पर जितनी भी क्लासेस मिलती हैं बेटा वो सब अरेंज फॉर्मेट में मिलती हैं और आपको जिसके लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होना होगा, क्योंकि हमारे चैनल पर बेसिक से लेकर एडवांस लेवल पर पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि भाई मैं जितना भी आपको पढ़ा रही हूँ इसके नोट्स कहाँ पर मिलेंगे, बेटा, बेटा नीचे लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप उसके नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। सो चलिए आगे बढ़ते हैं हम class 10th physics की तरफ, और ये हमारे चैप्टर का हम क्या देखते हैं, सो हम देखते हैं ओवरव्यू। सो बहुत ध्यान से देखिएगा, आप देख पा रहे होंगे प्रकाश का परावर्तन। बेटा ध्यान से सुने, इसके पहले मैं आपको ये पढ़ाऊंगी कि भैया ये लाइट यानी कि प्रकाश होता क्या है। सबसे पहले तो मैं आपको यही बताऊंगी कि भाई ये लाइट यानी कि प्रकाश बेटा क्या होता है, इसके बारे में हम जानेंगे। अब आप कहेंगे मैम इतना बच्चा से वाला क्वेश्चन है, अरे भाई आपको आसान लग रहा है, हम पहले इसको ही समझेंगे लाइट यानी कि प्रकाश क्या होता है, है ना। और इसी के साथ साथ मैम ये जो हम लाइट यानी कि प्रकाश जानेंगे, सो प्रकाश का क्या क्या होता है बेटा, रिफ्लेक्शन होता है यानी कि होता है परावर्तन, और क्या होता है बेटा, रिफ्रैक्शन होता है यानी कि क्या होता है, अपवर्तन। तो हम यहाँ पर जानेंगे प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन दोनों ही चीज़ों को, है ना। देखो भाई इन दोनों में डिफरेंस तो होता ही है, आप सोचो कि दोनों एक ही चीज़ है, नहीं, परावर्तन अपवर्तन दोनों ही एक दूसरे से अलग होते हैं। काफ़ी सारे बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, वो एक में मिक्स करके पढ़ लेते हैं और वो एक्चुअल में परेशान रहते हैं क्या होगा। मैं आपको एक बात बताती हूँ, परावर्तन जो है वो एक ही माध्यम में होता है और अपवर्तन के लिए दो माध्यम की आवश्यकता होती है। परावर्तन और अपवर्तन दोनों की कहानी में आपको क्या मिलेगा, तो आपको मिलेगी एक आपतित किरण। जैसे इसमें एक आपतित किरण मिलेगी, इसमें भी आपतित किरण मिलेगी, लेकिन यहाँ पर परावर्तित किरण मिलती है, यहाँ पर अपवर्तित किरण मिलती है। ओफो, आप कहेंगे मैम क्या है ये सब, हमें तो समझ ही नहीं आ रहा है। बेटा वो धीरे धीरे करके आएगा, जब मैं आप में आपको चैप्टर में एक्सप्लेन करूंगी ना तब अच्छे से समझ में आएगा। ओके, सो हमने क्या जाना, प्रकाश का परावर्तन, थोड़ा थोड़ा सा परावर्तन में मैंने आपको बताया, मैंने प्रकाश बताया आपको, भैया अगर प्रकाश नहीं होगा तो हम अपने आसपास की वस्तुओं को देख ही नहीं पाएंगे। तो लाइट यानी कि प्रकाश किसी भी वस्तु को हमें देखने में क्या करती है, सहायता, और अगर हम उसे देखते हैं तो प्रकाश का परावर्तन अपवर्तन दोनों ही होता है। ओके मैम, ये गोलीय दर्पण क्या होते हैं, तो सुनो, गोलीय दर्पण पढ़ाने के पहले मैं आपको बता दूं दर्पण के ही बारे में। बेटा मैं आपको बताना चाहती हूँ किसके बारे में, दर्पण के ही बारे में। इंग्लिश में बेटा जिसे हम क्या बोलते हैं, मिरर बोलते हैं। क्या बोला मैंने कि बेटा इंग्लिश में इसे हम मिरर बोलते हैं। दर्पण दो प्रकार के होते हैं, दो तरीके के होते हैं। कौन कौन से होते हैं भैया? एक होता है प्लेन मिरर यानी कि समतल दर्पण, और एक होता है स्फेरिकल मिरर यानी कि बेटा गोलीय दर्पण। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? एक होता है प्लेन मिरर और एक होता है स्फेरिकल मिरर, यानी एक होता है गोल समतल दर्पण और एक होता है गोलीय दर्पण। अब बात आती है कि मैम ये सब पढ़ना है, जी हाँ बिल्कुल पढ़ना है बेटा, लेकिन सुनो गोलीय दर्पण भी मैम, इसमें भी मैम आपको बताएंगे कि ये दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं बेटा ये? दो। मैम कौन कौन से? तो सुनो, एक होता है बेटा उत्तल और एक होता है क्या, अवतल। क्या कहा मैम ने आपसे कि भैया एक उत्तल होता है और एक अवतल होता है। हमने जानी कहानी प्रकाश का परावर्तन, हमने जाना कि दर्पण गोलीय भी होते हैं और कैसे होते हैं, समतल। गोलीय दो प्रकार के होते हैं, उत्तल अवतल। हमने जाना गोलीय दर्पण को लेकर कि गोलीय दर्पण, हम इसमें क्या क्या पढ़ेंगे अब, जैसे मैंने आपको वो एक ओवरव्यू तो दे दिया है, ये हमारा कॉन्वेक्स मिरर होता है और ये कॉन्केव मिरर होता है, दोनों में डिफरेंस है। लेंस वर्ड यूज नहीं किया है चंगो मंगो, लेंस अलग होते हैं। ओके, और हाँ मैम इतने अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं, लाइक कौन करेगा, लाइक शेयर करो भाई, पहले तो लाइक शेयर करना है। आप सभी के डिमांड पर मैंने फिजिक्स स्टार्ट करी है तो लाइक शेयर तो बनता है। हमने क्या देखा, गोलीय दर्पणों द्वारा प्रतिबिंब बनना, ये हम जानेंगे कि भैया स्फेरिकल मिरर से इमेजेस कैसे बनती हैं। किरण आरेखों का उपयोग करके गोलीय दर्पणों द्वारा प्रतिबिंबों का निरूपण हम सीखेंगे।
गोलीय दर्पणों द्वारा परिवर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी भी मैं आपसे डिस्कस करूंगी। ओके, फिर ठीक है भाई, ये हो जाएगा हमारा। हम जानेंगे यहाँ पर कि अगर वस्तु पास में रखी है, दूर रखी है दर्पण के, बहुत दूर है मैम, प्रतिबिंब कैसे बनेगा, वस्तु की इमेज कैसे बनेगी, मैं आपको सब सिखाऊंगी, जिसके लिए मुझे कुछ कॉन्सेप्ट आप सभी के करने होंगे क्लियर। यानी कि जहां मैं आपको ये बताऊंगी कि भैया हमारा पोल यानी ध्रुव क्या होता है, वक्रता केंद्र क्या होती है, त्रिज्या जानेंगे हम, और भी कई सारी चीज़ें जो हमें डिस्कस करनी होगी, प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल फोकस, ये सारी चीज़ें मज़ेदार है बेटा। चैप्टर बड़ा प्यारा है, मतलब इस चैप्टर में आपको इतना सारा कुछ पढ़ने को मिलेगा कि आपको आगे भी काम आएगा, यानी आने वाली जो क्लासेस है ना उसमें भी हेल्प मिलेगी। ओके नेक्स्ट, सो परावर्तन तो हम पहले पढ़ चुके होंगे, फिर गोलीय दर्पण पढ़ेंगे एंड फिर हम पढ़ेंगे प्रकाश का अपवर्तन। मैम ये reflection of light क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन। सो भैया यहाँ पर जो प्रकाश है ना, या तो सघन से विरल में जाएगी या तो विरल से सघन में जाएगी। अरे मैम ये सघन और विरल क्या है? सो भैया ये आपको डेंसर मीडियम और रेयरर मीडियम के फॉर्म में मिलेगा। और सुनो, प्रकाश का अपवर्तन, ये कांच के आयताकार स्लैब से अपवर्तन कैसे होता है हम ये जानेंगे। ये हमारा अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है इसे भी हम जानेंगे। सो प्रकाश का अपवर्तन तो पढ़ना ही है, पर उसमें मैं आपको ये दो चीज़ें और पढ़ाऊंगी। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये जानने में? थोड़ा थोड़ा तो मैं आपको बताते हुए चल रही हूँ। ओके नाउ नेक्स्ट आते हैं, गोलीय लेंसों द्वारा अपवर्तन। लो भाई यहाँ पे तो लेंस आ गए। मैम लेंस और दर्पण में कोई अंतर होता है? हाँ जी बेटा बिल्कुल होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। लेंस जो है ना वो मिरर के ऑपोजिट होते हैं, विपरीत होते हैं। सो गोलीय लेंसों द्वारा अपवर्तन हम बिल्कुल पढ़ेंगे। इसी के साथ लेंसों द्वारा प्रतिबिंब बनना। भैया जब दर्पण के द्वारा इमेजेस कैसे बनती हैं, जब मैं आपको ये पढ़ाऊंगी बेटा तो मैं आपको ये भी तो बताऊंगी ना कि लेंस के द्वारा इमेजेस कैसे बनती हैं। हाँ, लेंस के द्वारा इमेजेस कैसे बनती हैं, प्रतिबिंब कैसा बनता है। ओके सो, मैं आपको बताऊं, इमेजेस बनाने के पहले इसके भी कॉन्सेप्ट होंगे, प्रॉपर लिस्ट होती है, पहले वो पढ़ेंगे फिर इधर आएंगे। किरण आरेखों के उपयोग द्वारा लेंसों से प्रतिबिंब बनाना सीखेंगे। जी हाँ, है ना, गोलीय लेंसों की भी चिन्ह परिपाटी है वो हम जानेंगे। भैया लेंस फॉर्मूला अति महत्वपूर्ण, सो भैया लेंस फॉर्मूला भी तो डिस्कस करना होगा, है ना।
और ये आवर्धन क्या होता है मैम, ये लेंस की पावर क्या होती है, बेटा ये सब हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। अभी मैंने कुछ नहीं किया है, कुछ भी एक्सप्लेन ही नहीं किया है, मैंने छोटी छोटी सी आपको केवल कहानी बताई है कि भाई ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में हैं, आपको जो कि पढ़नी पड़ेगी। अच्छा चैप्टर है, मज़ेदार है, काफ़ी कुछ आपके नॉलेज में वृद्धि ही करेगा बेटा ये चैप्टर, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। अपवर्तन और परावर्तन में क्या होता है? जी हाँ, बिल्कुल अंतर होता है। छोटू से ये कॉन्सेप्ट में यहाँ पर परावर्तन का बताकर जाती हूँ। जब भी कोई प्रकाश की किरण बेटा, है ना, जब भी कोई प्रकाश की किरण आती है और वो दर्पण से टकराए और वो उसी माध्यम में वापस लौट जाए, सो यही इसका क्या होता है, प्रकाश का परावर्तन होता है। और जब भी कोई प्रकाश की किरण आए, ये नॉर्मल यानी कि बेटा क्या होता है, अभिलंब, है ना, ये नॉर्मल अभिलंब है। सो जब भी कोई प्रकाश की किरण आए, जाना ऐसे चाहिए, है ना, लेकिन जाना ऐसा चाहिए और ये अभिलंब की ओर झुक जाए तो ऐसा कहाँ पर होता है, तो ये होता है अपवर्तन में। परावर्तन ऐसे होता है, अपवर्तन ऐसे होता है। एक चीज़ और, ये अभिलंब से दूर भी हट सकती है। आपको पूरे चैप्टर में ये अभिलंब नॉर्मल मिलेगा। अभिलंब जिसे इंग्लिश में हम नॉर्मल बोलते हैं, जो कि इमेजिनरी होता है, आपको पूरे चैप्टर में जहाँ पर भी हम देखेंगे ना तो ये मिलेगा ही मिलेगा। परावर्तन अपवर्तन दोनों के ही कॉन्सेप्ट में मिलेगा। इस चैप्टर को इतना अच्छे से पढ़ लो कि नेक्स्ट चैप्टर भी इसी से थोड़ा सा मिलता जुलता है, वहाँ पर आपकी कहानी पहले से ही डन हो, पहले से ही क्लियर हो। ओके, सो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और, मैंने अभी आपको क्या बोला इस कंडीशन में कि ये अभी यहाँ पर अभिलंब की ओर झुका है। कंडीशन ऐसी भी हो सकती है कि भैया ये अभिलंब से दूर हो सकता है। ये सघन माध्यम और किस पर निर्भर करता है बेटा, विरल माध्यम पर। किस पर निर्भर करता है, सघन और विरल माध्यम पर निर्भर करता है। ओके, दैट्स इट, आज के लिए इतना ही। आई होप कि ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। नाउ मैं फिनिश करने जाने के पहले चार चीज़ें और आपको बता दूं <coughs> क्योंकि ये थोड़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हमने ये तो जान लिया कि चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, थोड़ा सा इसके बारे में जानो कि मैम और एक्स्ट्रा क्या पढ़ाओगे आप हमें। तो बेटा एक बात बताओ, आपके चैप्टर के बीच के जो क्वेश्चंस होते हैं, यानी बेटा आपके जो पाठ्यगत प्रश्न होते हैं वो भी मैं आपको करवाऊंगी। इसी के साथ साथ मैं आपको और क्या करवाने वाली हूँ भैया, हम पढ़ेंगे उसी के बीच के एग्जाम्पल्स, यानी कि उदाहरण, न्यूमेरिकल्स दिए हैं ना आपको बीच में, हाँ वो भी हम करेंगे। ncert सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे, पेपर में कई बार सीधे क्वेश्चन वहीं से आ जाते हैं। सो ncert सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम देखेंगे, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी हम देखेंगे। मैं आपको ncert सॉल्यूशन ये दो भी कराऊंगी और इसी के साथ साथ ये भी कराऊंगी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बोले तो बेटा एमसीक्यूज हम डिस्कस करेंगे। वहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बोले तो इसे मैं जैसे हमेशा कराती आई हूँ। अति लघु उत्तरीय हम देखेंगे, ओके, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, इसी के साथ साथ बेटा लघु उत्तरीय प्रश्न एंड वेरी इंपॉर्टेंट हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी क्या करेंगे डिस्कस। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? सो अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और भाई दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी हम करेंगे discuss and very important complete chapter revision भी हम पढ़ेंगे, जहां पर हम पूरे चैप्टर का क्या करेंगे रिवीजन करेंगे, ठीक है, जहां हम पूरे चैप्टर को एक ही वीडियो में देखेंगे और एग्जाम टाइम पे वो हमारी हेल्प करेगी। सो, ऐसे करके हम अपना पूरा चैप्टर पढ़ेंगे ना, मैं गारंटी दे रही हूँ कोई भी डाउट आपका नहीं निकल के आएगा और यस आपके बुक का तो हर पार्ट क्लियर हो ही जाएगा। सो, इतनी जानकारी के बाद ये जानकारी कैसे लगी है तो इसे लाइक करना ज़रूर, लाइक ज़रूर करिएगा, भूलिएगा नहीं, और शेयर करिएगा। एंड वेरी इंपॉर्टेंट हमारे इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो आपको पहले ही कर देना है। वाईटी पर बेटा लाइव आकर भी क्लास ले सकते हैं, इसी के साथ साथ आप रिकॉर्डेड फॉर्म में भी हमारी वीडियोस देख सकते हैं, एप्लीकेशन पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि Magnet Brains India's number one hundred percent free online education platform. Website के थ्रू भी आप हमसे जुड़ के हमारी जो क्लासेस है वो यहाँ पर भी ले सकते हैं। खूब पढ़ाई करो, इतनी पढ़ाई करो आपके फोटो भी यहाँ पर लग सके। ये है हमारे मैग्नेट ब्रेन्स के अदर प्लेटफॉर्म्स जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp. साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ ई नोट्स और ई बुक की लिंक कहाँ मिलेगी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये है हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्स है, cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mb board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course and very important spoken English भी हम कवर कराते हैं। तो सारी इन्फॉर्मेशन होगी, सारी जानकारी होगी। सो, कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you class.